અચ્છા, વિદ્યાર્થીઓ અહીંયા ભેગા થાય ત્યારે એક જ માંગ હોય એમની કે કાયમી શિક્ષકની ભરતી કરો. પણ આમાં તમે બીજી બાજુ પણ એ જોઈ શકો છો કે અત્યારે જેટલી પણ સ્કૂલોમાં ટીચર નથી એ બધા વિદ્યાર્થીઓને ટીચર તો મળવાના જ છે, તો એ પાસું તમે નથી જોઈ રહ્યા કે વિદ્યાર્થીઓને શિક્ષક મળવાના છે?
मैम एग्ज़ाम પછી આ લોકો વિદ્યાર્થીને मतलब कि विद्यार्थियों को अब शिक्षक मिलने वाले हैं। छः वर्षों से क्या हो रहा है? छः वर्षों के बाद ये एग्ज़ाम ली गई है और ये जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड ये प्रथा जो है वो 2013 से चल रही है। क्या सरकार ने शिक्षकों की भर्ती नहीं की? क्या ये दस साल से शिक्षकों का शोषण नहीं हो रहा है? परमानेंट परमानेंट करने के बदले वो क्या कर रहे हैं लोगों के साथ? हमने छः वर्ष इंतजार किया है। शिक्षक का सबसे बड़ा गुण है धीरज। हमने धीरज रखा है। हमने धीरज से सिर्फ एग्ज़ाम की डेट का इंतजार किया कि कब एग्ज़ाम आएगी, हम एग्ज़ाम क्लियर करेंगे। मैम ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम संघर्ष कर रहे हैं, हमारे माता पिता भी हमारे साथ संघर्ष कर रहे हैं, हमारे सपनों का संघर्ष चल रहा है। आज ऐसी दशा आ गई हम लोगों की कि हम एक एक दिन हमने रो रो कर बिताया है। हमें उन लोगों को भी जवाब देना पड़ता है जो ये देखते हैं कि तुम अभी तक सफल नहीं हुआ। हमारे प्रोफेसर, हमारे टीचर्स हमें पूछते हैं कि तुम क्या कर रहे हो अपने जीवन में, हम क्या जवाब देंगे? हमारे भी तो सपने हैं, हम क्या विद्यार्थियों को क्या हम योग्य नहीं पढ़ाएंगे? हम पढ़ाएंगे, योग्य ही पढ़ाएंगे, चाहे वो हमें ग्यारह महीने के लिए रख रहे हो चाहे जो भी, पर हमारा भी तो भविष्य है मैम। यदि जो बच्चे पढ़ने आ रहे हैं उनका भविष्य है तो ये क्या विद्यार्थी नहीं है? शिक्षक भी आजीवन विद्यार्थी है, शिक्षक का भी भविष्य है और शिक्षकों को उनका अधिकार मिलना चाहिए। हमने ग्यारह दस वर्षों से ये शोषण कर रहे हैं, दो, दो, दो हज़ार तेरह से ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड प्रथा शुरू हुई है मैम और 2023 आ गया। वो झूठ बोल रहे हैं कि 11 महीने का करार वो अब ला रहे हैं, 11 महीने पहले से चल रहा है। ये सिर्फ लॉलीपॉप है इक्कीस हज़ार का जो, जो वो हमें खिलाना चाहते हैं। हम ऐसे लॉलीपॉप को खाने वाले नहीं हैं मैम। हम संघर्ष कर रहे हैं और आगे भी संघर्ष करेंगे। हमें युवराज सिंह का सपोर्ट मिला है, हम उनका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं। कोई एमएलए, कोई सांसद हमारा, हमारी बात नहीं सुनने को तैयार है मैम। सचिवालय श्री से तो हमें ऐसा जवाब मिला है, हम आपके सामने कैसे बताएं। हमारी शिक्षकों की ये तो हम जो संघर्ष कर रहे हैं वो शिक्षक के साथ कायमी शिक्षकों की बेइज्जती, इतनी बड़ी बेइज्जती की उन्होंने। उन्होंने हमें साफ जवाब दिया कि हमें कायमी शिक्षक चाहिए ही नहीं, हम कंटाल गए हैं, हमारी पॉलिसी अपनाते हो तो आ जाओ वरना तुम जाओ।
अच्छा,
इस तरीके का जवाब दिया है मैम उन्होंने हमें, विनोद राव जी ने।
किसने बोला है? ओके। अच्छा, महिला के लिए ये कितना कठिन होता है, क्योंकि फैमिली में से भी प्रेशर होता है कि भाई अब अब नौकरी लगेगी तो अब शादी कर लेंगे या कुछ होगा। महिलाओं के लिए कितना कठिन होता है ऐसे इतना लंबे टाइम तक एग्ज़ाम का वेट करना, और एग्ज़ाम पास भी कर लो फिर भी आपके पास सरकारी जॉब नहीं है।
मैम इसका जीता जागता उदाहरण मैं हूँ। मेरे साथ के सभी लोगों ने शादी कर ली, पर मैंने अपने सपनों को पूरा करने के लिए अभी तक मैं रुकी हूँ। आज ही मेरा बर्थडे भी है, आज ही मेरा बर्थडे है और मैंने अभी तक संघर्ष किया और जब तक मैं इस लक्ष्य को हासिल नहीं करूँगी तब तक, जब मैं खुद आत्मनिर्भर नहीं हूँ, मैं अपने निर्णय स्वयं कैसे ले सकती हूँ? जब मैं दूसरों के कंधों पर हाथ रखकर चलूँगी तब तक मैं कैसे आत्मनिर्भर हूँ? जब मैंने इतनी पढ़ाई की है, मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, तब मैं क्यों अपने सपनों को छोड़कर आगे बढ़ूँ?
जब तक मेरा ये सपना पूरा नहीं होगा तब तक मैं कोई भी डिसीजन नहीं ले सकती हूँ। ये अगर मुझे यहाँ तक आना भी है ना तो मुझे मेरे भाइयों का सपोर्ट मिला है। घर वालों से मुझे परमिशन मांगनी पड़ती है, मम्मी प्लीज़ आखिरी लड़ाई है, आखिरी लड़ाई है। हर लड़ाई को मैं आखिरी लड़ाई बोलकर मैंने अपने जीवन के इतने समय को काटा है। छः वर्ष का संघर्ष, सिर्फ छः दिन गिन लो आप, ये गलत है। आप अपने बच्चों को, मैं बोल रही हूँ कि आप आई एस आई, जो भी आई आई एस ऑफिसर हैं, एम एल ए हैं, सब ग्यारह महीने के कॉन्ट्रैक्ट पे आ जाओ। अगर ये इतनी ही नीतिपूर्ण है तो आप क्यों नहीं ग्यारह महीने के कॉन्ट्रैक्ट प्रथा पर आ रहे हैं? इतनी ही अच्छी है तो आप भी गुणवत्ता युक्त सेवा क्यों नहीं देते? आप तो सेवा करने निकले हैं तो हम भी सेवा कर रहे हैं, हमें क्यों ग्यारह महीने का आप इस तरीके से करेंगे? क्या ग्यारह महीने ही हम राशन खाएंगे, बारहवें महीने हमारा भविष्य क्या? ऐसे शिक्षक को समाज किस दृष्टि से देखेगा? समाज में हमारी इज्जत क्या रह जाएगी? ग्यारह महीने के हैं, इनका कोई भरोसा नहीं है, बारहवें महीने इनके साथ तो कुछ भी हो जाए। अगर हम एक स्थायी जीवन जीना चाहें, एक घर का सपना देख रहे हैं मैम, हम हम ग्यारह महीने का लोन भरेंगे, हम क्या खाएंगे, हमारा क्या भविष्य है? अगर बारहवें महीने लोन नहीं मिलेगा तो हमारा तो घर भी नीलाम हो जाएगा, हम किस तरीके से जिएंगे मैम? और ये बात है कि आप हमारी आवाज़ सुन रहे, बाकी कोई भी न्यूज़ चैनल भी हमारी बात नहीं चलाना चाहता। क्यों? क्योंकि सब पता नहीं कौन सी मीडिया है, किसी को हमारी बात नहीं सुननी है। मैंने कितने लोगों को ट्वीट किया, कितने लोगों को बोला कि हमारी बात सुनो, हमारी बात चलाओ आप, नहीं तो आपका भी भविष्य एक दिन अनिश्चित हो जाएगा। आप भी सच को बताने से आप डरेंगे। कितनी मीडिया चैनलों को भी हमने बोला, पर कोई हमारा साथ देने नहीं आया। युवराज सिंह हमारा साथ दे रहे हैं, बहुत बड़ी बात है सर, आपको सौ सौ नमन है हमारी तरफ से, हिंदी मीडियम वालों की तरफ से सर।